आप सब लोग खेरियत से होंगे आज का हमारा ये रमजान का पहला एपिसोड है और हम आज इस वीडियो में आपको एक बड़ी ही प्यारी अहदीश सुनाने वाले है प्लीज आप सब लोग इस हदीश को ध्यान और तवज्जों से और अमल करने के नियद से सुने हदीश पाक का मखूम है हजरत अबु हुरैरा रजियल्लाहु ताला अन्द फर्माते है कि जो शक्स अच्छी तरह से वजू करता है फिर नमाज ही के इरादे से मस्जिद की ओर जाता है तो जब तक वो इस इरादे पर कायम रहता है तो उसे नमाज का सवाब मिलता रहता है उसके एक खदम पर एक नेकी लिखी जाती है और दूसरे खदम पर उसकी एक बुराई मिटा दी जाती है जब तुम में कोई इकामत सुने तो दोड करना चले और तुम में से जिसका घर मस्जिद से जितना ज्यादा दूर होगा उतना ही उसका सवाब ज्यादा होगा हजरत अबु हुरेरा रजियल्लहु ताला अन के शागिर्दों ने ये सुनकर पूछा की अबु हुरेरा घर दूर होने की वजह से सवाब ज्यादा होगा क्या तो इस पर अबु हुरेरा रजियल्लहु ताला अन ने फरमाया जी हाँ सवाब ज्यादा होगा इसलिए कि ख़दम जाजा होंगे देखिये ना कितनी प्यारी अहदीस है यानि कि जो शक्स घर पर अच्छी तरह से वजू करता है और मस्जिद जाकर नमाज पढ़ने के इरादे से मस्जिद की ओर जाता है तो अल्ह ताला उस बंदे के एक ख़दम पर उसे एक नेकी देते हैं और एक गुना उसका माफ करते हैं तो इंशालला आज से ही अभी से हम सब इस हदीस पर अमल करेंगे और अपने घर से वजू बना कर नमाज की नियस से मस्जिद की ओर जाएंगे तो हमारे एक ख़दम पर एक नेकी हमें मिलती जाएंगी और एक हमारा गुना माफ होता जाएंगा वाओ और हदीस पाक का मखूम है कि जब आप एक खामत सुने तो दोड़ा ना करें बलकि धीरे धीरे आहिस्ता से बड़े ही अदब से जाएंगे ताकि आपको एक ख़दम पर एक नेकी मिलती जाएंगे और एक गुनाह आपका माफ होता जाए और अगर आपके घर से मस्जीद थोड़ी दूर है तो इसका मतलब आपको जाजा ख़दम चलने को मिलेगे और आप जाजाने क्या कमाएंगे और आपके जाजा गुनाह माफ होंगे ठीक इसी तरह से अगर आप गल्स हो आप भी अच्छी तरह से वुदू करते हैं और चाह आप नमास परते हो अपने घर में महां तक जाते हो तो आपको भी नेकीया मिलेगी और आपके भी गुनाह माफ होंगे इंशालला इस हदीश पर हम अभी से अमल करेंगे अल्लह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफिक अता फर्माए आमिलिन चलिए तो आज के लिए बस इतना ही इंशालला हम कल फिर से लोटेंगे एक बहुती प्यारी आहदीश के साथ तब तक आप अपना और अपने सेहत का खयल रखना और हमें आपके प्यारी प्यारी दौाहों में याद रखना सुनिये सुनिये हम एक बात तो बता ना भूल ही गए आपको यह रमजान का मुबारक महिना है और अल्हा ताला हमें एक नेकी के बदले इस महिने में सत्तर नेकिया अता फर्माते है यानी की जब हम घर से अच्छी तरह से वुदू करकर मस्जीद की और नमाज पढ़ने के लिए जाएंगे तो सोचिए हमें कितने नेकिया मिलेंगी तो चलिए मिलते हैं हम आपको बहुत चल्ड अगली वीडियो में तब तक आप अपना और अपने सेहत का खयार रखना अल्ला हाफिज अल्ला हाँ